और चाहें किसी भी देश के दोरा सचालित किया जा रहा हो. मिसन के निष्चित्ता और अनिष्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिसे कि एक मिसन सफल या आशफल होता है. लेकिन ना हम ठके ना हम हारे. हमने अपनी पिछली कमियों को चुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माड्यूल निश्चित तौर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ प्लैंडिंग करेगा सभी तर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इस्ट्रो के अब तक के सभी लूनन मिसंस की संग्षिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इस्ट्रो का पहला मून मिसं चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLB राकेट के द्वारा सफलता पुर्वक प्रक्षे पित किया गया था चंद्रयान वन चंद्रमा के सता पर पानी की खोश करके पहले ही तिहास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विश्ट्रो के तमाम अंतरिक्ष वैग्यानिक और स्पेस एजन्सियां चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मून मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LBM-3 द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग 4 साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलोमेटर के सरकुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिसन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LBM-3 द्वारा बहुत ही सटीक इंजेक्षन और मिसन मैनेज्बेंट के वजह से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारियरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा की लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्तोपोर्ट पेलोड वय चारसी यानि की आर्बिटर हाई रिजूलिशन कैमरा विश्टो का सबसे बहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भीज रहा है अब मैं आरुसी जी से निवेधन करूंगा कि वो आप लोगों को इस्रो के बर्तमान मिशन चंद्रयान थ्री के बारे में बता है अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इस्रो के अब तक के लूनार मिशन्स का विबरन अब चलते हैं टूर्स चंद्रया झाल नमस्कार इसरों के इस महा अभियान से जुड़ने के लिए आप साधा राम अंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ 23 अगस 2023 आज की साम इसरों के वैज्ञानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्ञानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रमा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ इसरों के गौरों पूर इतिहास में एक और अध्याय जुड़ने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे आप ए सारे विज्वल्स अपने स्क्रीन पर इसरों के मिसन आउपरेशन कॉम्पलेक्स यानि मॉक्स से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग एंड कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है इस विज्वल्स आपको पावर डिसेंट के काउंट डाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सौफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग बाईस मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आप फीसियल वेबसाइट फेस्बुक ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं कर देंग ठीक हैं आप्रेशेम नेट्राइक शीक अजरी किस्टेड कहन्याओ इस्टेर्देव हैं इस्टेर्थ अंडगलूर्ण अरमपल्ट मेंगा इस्ट्राइब सेंगे और टू डिज्च वितस्ट टू दुद्टेव इंगेंगें इस्ट्टेर्दान मिष्णी और पाव पत्नीनीन will be making a safe and soft landing on the surface of the moon. These display screens show the countdown to the power descent start as well as the path that will be followed by the lander module. We are 18 minutes away from the commencement of power descent. India is at the brink of creating history as we all await with bated breath to witness the landing on Moon's south polar region. इसको का पहला Moon Mission, 341 October 2008 में, PSLV. धन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोग मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम थके ना हम हारे हमने पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माडियूल निश्चित तोर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इसरो के अब तक के सभी लूनर मिशन्स को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इसरो का पहला मून मिशन चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सता पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आजकल विस्व के तमाम अंत्रिक्ष बैग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LVM3 द्वारा सफलता प्रोवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद या चंद्रमा के सो किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्वूर्ड पेलोड OHRC यानि की आर्विटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं ROCG से निवेधन करूँगा कि वह आप लोगों को इसरो के बरतमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं अब ही आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लुनार मिशन का विवरन अब चलते हैं तोर्स चंद्रयान 3, the follow-up mission of Chandrayaan 2, which has been designed to accomplish our mission goals The primary objective of Chandrayaan 3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July, Chandrayaan 3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 7. 36,500 km ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach, carried a total of 5 Earth-bound maneuvers The 5th apogee raising maneuver, which took place on the 25th of July, placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km At the early hours of 1st August, the Translunar injection was carried out, after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 384,000 km for its rendezvous with the Moon The TLI was a key step in the mission, enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the Translunar injection Yes, the Translunar injection is a very necessary for any interplanetary mission Puna 5 August, 2023, Lunar Arbit insertion Anjitha, upagraha chandramah ke pravhav chitr se baahar nikal jayega LOI ke sefaltah purwak parichalan ke baad, chandrayan 3 ki kakshah ko čaar baar aur pariwarthit kiya gaya इस इस दौरान, chandramah ke adhikta mucachahi ko gha'ta kar 160 km कर दिया गया इस पूरी प्रक्रिया में, propulsion module का लगभग 755 kg इधन का उपयोग हुआ और chandrayan 3 ke begman ko, लगभग 850 m per second कम कर दिया गया lander module को लगभग 150 km के circular orbit में स्थापित करने के बाद, 17 अगस 2030 को propulsion module से अलग कर दिया गया पुनह lander model के orbit को दो dewy boost manuvers के द्वारा 150 km के circular orbit से घटा कर, 25 गुडे 130 km के elliptical orbit में स्थापित कर दिया गया इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 newton के चारो threatable thrusters, power descent के समय किसी भी चुनोती का सामना कर सके lander module इस orbit में 4 दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा, ताकि इसके सभी sub-system को power descent से पहले कारयात्म कुरूप से verify और validate किया जा सके इस दोरान चंद्रयान 2 और lander module की आपस में बाचीत भी हो चुकी है, और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें, तो lander module अब तक 21 बार प्रतिवी के और लगभग 120 बार चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभग 55 लाग किलो मेटर की यात्रा भी पूरी कर चुका है अब तक के इस पूरे अभियान में यह भी सुनिश्चत किया गया की सारे आर्विट मैनुर्स इस परकार किये जाएं की लाइंडिंग साइट पावर डिसेंट के सुरुवाद से ही लाइंडर के आर्विटल प्लेन में बना रहें गाण एंगिज बना पकार ठानों के लाइंडिन 1. 2. 3. 5. 5. 6. 6. 6. 6. 7. 9. 9. 9. the thin and tenuous moon's atmosphere the lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the moon's surface make it further complicated to achieve this the new and improved chandrayan 3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter with several software improvements provision for full level redundancies a plethora of special tests namely the integrated hot test integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module the success of these tests has provided great confidence in the performance of all the on-board sensors propulsion system and associated guidance control and navigation algorithms the key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance the largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers apart from continuing investigations pioneered by chandrayan 1 and chandrayan 2 the chandrayan 3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world let us give our viewers a glimpse on the configuration of chandrayan 3 mission chandrayan 3 mission plan chandrayan 2 के तरही बनाया गया है यहां यहां यह भी सुनिश्चित किया गया है कि chandrayan 3 को rocket से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकटतम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदियां चंद्रयान 2 के तरह ही हों और अब हम यह कह सकते हैं कि यह पूरी तरह से 7% सफल रहा हलाकि lander module के sensors और propulsion system को इस तरह से मजबूत किया गया है कि lander power descent के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके mission के मुख्य उद्देश्य को पूरा कर सके इस क्रम में lander के मुख्य sensors कारा, LASA, LHBC, LDV और LHDAC का कारयात्मक परिक्षड भी किया जा चुका है LDV जो की पूर्टह स्वदेशी तकनीकी से बनाया गया एक नया sensor है इसका मुख्य कार lander के velocity को तीनों अक्षों में compute करना है होना बहुत ही आवस्यक है, LERAV यानि Laser Inertial Referencing and Accelerometer Package इस कारे को power addition के दावरान बखुवी निभाएगा Trajectory Generation जो की चंद्रयान 3 mission के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हरा orbit maneuver के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि lander की mission objective को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूँ की orbit determination जो की उपग्रह के position और velocity को बहुत ही accurately बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल competition और estimation होता है यहां यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का OHRC payload अब तक काफी उचे अस्तर का damp दान किया है जिसके false rope landing site के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 km कर दिया गया है जो कि power descent के दावरान soft landing कराने में काफी सहायक सिद्ध होगा अपर्ट फूंड फूंड त्रीप चंद्रयान 3 इस एक्ट थेप्ट जगद जगए अस्तर पेलोड चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 और बूट अजग जगधार अबून तर रभूड़ कंद्रयान 2 और आवर अबूड़ाई अबूद्ट इसके उर्पाइंट नग्ट इसके इन उनार लूण हगाफ आंश रिल्ग मैंस्पेर κयोव शुलापन छोटा Counterinkρα अम 더 बाउन स्सक्राफ टाहएं, शले यूरिमाट थाल वालोटिटों उस बालील अम 건र्प्र यूबूररिक उतकित्र मॉरिद जानेक्सári लूलेतीकश बालीवें लूप्टर सेंट वीडिपमाई विसक्राफ़ेट। औलो को आस एब इन फड़फे चलो बाशैने लिघ्तु अजातर में। अधालो लिए निग स्वार्ड बार्ड टरॉड़ाव लिए जूड़ अखंगा। जी हाँ, अब हम पावर डिसेंट के बहुत ही करीब आ चुके हैं। इस पूरी प्रक्रिया कु पूरा करने में लग भग साढ़े ग्यारा मिनट लगेगा। और इसका सामाना अंतर बेग एक हजार चाहसो असी मीटर प्रतिसेंट से घटा कर तीनसो अठावन मीटर प्रतिसेंट हो जाएगा। इस प्रतिसेंट के बहुत हैं। अचन की प्रतिसेंट प्रतिसेंट के लावरे हो असावन मीटर से घट ओन लगेगा। इस अप्रतिसेंट के लगेगा। The whole descent is divided into four phases The rough braking phase, the attitude hold phase, fine braking phase and the local navigation phase or the terminal descent phase जी हाँ, attitude hold phase, चो की power descent का दूसरा चरण है एक बहुत ही महतुपोड phase है इस 10 second के small duration के दवरान लैंडर के दो महत्वपोड सेंसर, कारा और लासा लैंडर की उचाई की गढणा करेंगे इस phase के पूरा होते ही लैंडर चंद्रमा के सतह से कुल 6.8 km की उचाई पर होगा During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second The altitude will be brought down from 30 km to 7.4 km at the end of rough braking Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data जी हाँ, हमें देख सकते हैं कि Mission Operation Complex रूप में बैठे सभी वैग्यानिक ये जो भी डेटा देख रहे हैं वो Deep Space Network IDSN 32 के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है और अगर हम आप बात करें Power Descent के तीसरे चरण का जो की Fine Breaking Phase होगा जिसमें लाइंडिंग साइट से जस्ट आट सो मीटर की उचाई पर वर्टिकली होगा इस चरण को पूरा होने में लगभग तीन मिनट लगेंगे और इस चरण के पूरा होते ही लाइंडर की विलाउस्टी लगभग लगभग सुनने हो जाएगे The scientists here at ISTRAC are glued to their systems analyzing all sorts of complex data. We are very close to the power descent to the start of the power descent phase जी हाँ, अगर हमाँ बात करें power descent के चौथे और अंतीम चरण का जो की local navigation phase या terminal descent phase भी कहा जाता है इस दोरान लैंडर के दो engine बंद कर दिये जाएंगे और लैंडर के sensor द्वारा इसके height और velocity की गड़ना inertial navigation को भेज दिया जाएगा इस दोरान लैंडर 150 मीटर की उचाई को प्राप्त करने के बाद full 131 सकेंड लगाएगा इस पड़ाओ पर आने के बाद पुनह लैंडर 22 सकेंड के लिए hovering करेगा आप इस समय अपने स्क्रीन पे mission operation complex में बैठे सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं जो की बहुत ही उत्सुकता के साथ telemetry data को देख रहे हैं अभी हम लोग power descent सुरू होने से just कुछ ही पल दूर है power descent सुरू होने में लगभग लगभग 30 सेकेंड ही बचा है और हमको इस सारे data mission operation complex room में IDSN 32 के द्वारा जो की लागातार lander के connection में बना हुआ है प्रदान कर रहा है dear viewers the pivotal power descent has begun and the lander module is propelling towards the moon's surface along the intended trajectory जी हाँ अब हम अब देख सकते है rough braking phase की सुर्वात हो चुकी है during this rough braking phase the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second the altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough braking all this in the duration of 690 seconds or 11.5 minutes currently the laser inertial reference and accelerometer package Liraap is aiding in the navigation जी हाँ अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि lander अभ तक कुल 191 km होरीजन्टल दिसा में चल चुका है और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है the lander module has traveled a distance of approximately 228 kilometers the complete downrange that will be traveled during this phase shall be nearly 713.5 kilometers जी हाँ कुल 745 km के इस रफ ब्रेकिंग फेज में आप देख सकते हैं कि हम लोग लगभग लगभग अपनी आत्रा 20% complete कर चुके हैं पावर डिसेंट की यह सुरुवात हम कह सकते की बहुत ही सटीक और सधी हुई है जिसमें lander अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है 1 0 the altitude of the lander module will reduce from 7.4 km to 6.8 km during the next phase which is going to be the attitude hold phase We can currently see that the altitude of the lander module is nearly 31 km. लगभग लगभग तीन सो सतर किलोमेटर चैटीस दिसा में चल चुका है। The mission operations team is analyzing the data. We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the lander module is being analyzed. The performance so far seems to be nominal. जी आरुसी चुकि ALS activate किया जा चुका है इसलिए ground से कोई commanding नहीं की जा रही है। इस दोरान आपके screen पे सारे data ISRO के deep space network से real time में आ रहा है। इस mission में second or third order guidance polynomial का प्रयोग हुआ है जो की inertial thrust और angle के हमेशा सुनिश्चित करेगा। देरीन आपके. कि की आफ्यारी varsay और टूङ nesse हमपूबने फिर इस बीसे बार्मधिर का ट्तर Κ कि मेशनी नहीं नेरी बारे लेर जी किर्ए कि अवस्त खरी बार्मिन एक भार्मिंगे कर सान्च सर रस बारते हैं कुए और बंक उडि NBC-S meanbot ellis इनलिवर का तैने करने बार्मिर हम यहां आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लाइंडर मॉडूल जिसकी सुरुवात में विलोश्टी 1680 मीटर पर सेकंड थी लगभग लगभग 1150 मीटर पर सेकंड हो चुकी है जो की एक बहुत ही मैजिस्टिक सुरुवात कही जा सकती है इस रफ ब्रेकिंग फेस के यहां पर मैं आपको यह भी बताते चलूं कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लाइंडर माडूल का आल्टीट्यूट धीरे धीरे अब कम होता हुआ दिख रहा है और जो की एक्सपेक्टेड भी है अभी हम बात करें करेंट आल्टीट्यूट की तो जो की 28.6 किलो सकते हैं चंडरयंतरी लंडर इमेजर इमेजर इस्प्लेइ लाइंड लंडर इमेजर इस कontinuously giving इस कontinuously taking photographs of the moon surface and that is also being streamed here, currently the horizontal velocity has been brought down and the distance traveled is 574 kilometers, the current altitude is 27 kilometers as can be seen on the screen. जी हाँ, करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ ब्रेकिंग फेज में, लाइंडर बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए अपने उचाई को घटा रहा है, अगर अब बात करें तो लाइंडर की उचाई चंद्रमा के सतह से लगभग 27 km से नीचे हो च जी हाँ, अगर हम ध्द्यान से देखे हो लगभग 8 से साख करते हाँ, तो लगभग 8 से-Backमाइंडर के सतहे हुए we are in the middle of the rough breaking phase जी हाँ अगर हम ध्यान से देखे तो लगभक्स आठ से आठ मिनिट की यात्रा के बाद लाइंडर अपनी होरिजंटल विलोसिटी को लगातार कम करते हुए अपने उचाई अभी के उचाई के समय चौविस किलो मेटर की उचाई पराप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि होरिजंटल विलोसिटी लागातार कम होती हुई दिख रही है अबूरी कि अे विल्गो लिभान की एक विलकि चौविस ट29 किलोमिटर किवश ओन देखते के इस ल्हन पराप्टीट तरॉक्पित चल Zoo, परॉक्स के लिए खवे плох давно, want बहुँ कर चान county वोड चौबाय 99 यह है आप निव्क शक्रीजा आप देख सकते हैं कि लैंडर की होईजेटल वीलोस्टी लगभक लगभक साथ सो फेसरा ब्र थीजुट हो गई है लगभक-लगभक हमिये खा सकते हैं है आपते हैं कि 900 meter per second velocity को कम किया जा चुका है. At the same time, we can see the altitude of the lander is just 17.8 km from the moon's surface, which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase. is phase के बाद हम जाएंगे towards the attitude hold phase, where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters. We can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface. The current altitude is nearly 15.2 km and the distance travelled is 754 km. We can also see the image that the lander imager camera has been providing. अपने कार्य को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं और लैंडर के horizontal velocity को लागातार कम कर रहे हैं. अब तक लैंडर लगभग लगभग अपने 75 से 80 % की आतर को पूरा कर चुका है. After the rough braking and the attitude hold phase, we shall be having the fine braking phase, which will continue for nearly three minutes. The hold phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground. जी हाँ आरुसी, अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकती हैं कि जो current altitude है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग 10 km के आसपास है. जी हाँ, हम अपने… जी हाँ, हमारे प्रधान मंत्री जी, स्री नरिंद्रमोजी जी, हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए डक्षडी अफरीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गया हैं. unity yes we have bridled to have with us honorable prime minister of India extreme orange county to who has joined us from south africas johannesburg तो एन्कुरेज अस जी हाँ आप ये देख सकते हैं आइटीट्यूड होल फेस भी बहुत ही आसानी से लैंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम ये देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग पांच दसमलो छो किलो मिटर है जो के इस फेस के उपरांथ लगभग लगभग आट सू मिटर हो जाएगे जी हां जैसे की आरुसी जी ने बताया कि लगभग आट फेस पार लगभग आटेटिव ने दीडिया जी हां जैसा की आरुसी जी ने बताया कि लगभग तीन मिनट के उपरान, लांडर की हाइट लगभग 800 मेटर वरतिकली होगी, और यहां पे लांडर की होरिजन्टल विलोसिटी, वरतिकल विलोसिटी, इवन दाउनर रंज भी लगभग लगभग सुन्ने होगा. We can see the visual of the Lander module, and we can see that the downrange traveled is nearly 831 km. जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि Lander की उचाई अब चंद्रमा के सता से लगभग 3 km से कम हो चुकी है. We are very close to the moon's surface, nearly 2.6 km as we can see. जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं, कि Lander की उचाई लगभग लगभग एक किलो मेटर के आस पास है. जी हाँ, अब हम फाइन ब्रेकिंग वेस के एकदम करीब आ चुके हैं, आप तालियों के गडगड़हट के सिं सकते हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पुर्वक हासिल कर लिया है. और अभी हम वर्टिकल डिसेंट फेज में आ चुके हैं, जिसकी सुरुवात भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी हैं. लुट अप्लॉज इंडिकेश तालियों कि तिल नव पर्फॉर्मेंस है नुमिनल, भी अच्छे दंग से हो चुकी हैं. आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लाइंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है. इस समें हम लाइंडिंग साइट के जस्ट उपर हैं और इस समें इसकी उचाई लगभग लगभग छैसो मीटर के आसपास है. इस इस स्थेस के दौरान लगभग एक चोपचास मीटर के उचाई पर पहुचने के बाद लैंडर अगें लगभग भीस से बाइस से के लिए होरिंग करेगा. We are above the landing site, the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site. जी हाँ, आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह जो पत्निर्धारित किया गया है, लैंडर पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है. इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके हैं. अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं, चंद्रमा के सतव से. अब हमें देख सकते हैं, जो कि सकेंड हारी फेस के कम्प्लीट होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है. जी हाँ, अगर अगर थिर से ध्यान से देखें, तो आल्टीटुड पुना कम होता जा रहा है. अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं. The sensors that are updating at this point are providing confirmation of the safety of the landing site. As expected, the retargeting is going on and this is a very good signature. For the lander. अभी आप ये देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 65 मीटर के आसपास बची हुई है. Currently, only two engines are now being fired and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal. We are, we were hovering and now we are approaching the moon's surface. धीरे धीरे लाइंडर की वेगबान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभग 50 मीटर से भी कम आचुके हैं. We can see the Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, who is here to encourage us and he is critically looking at the visuals. People are applauding, let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman ISRO, Shri S. Somnath. Lander module पूरी तरह से safely और softly चन्दरमा के सता पे land हो चुका है. यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है. हिंदी में एक कहावत है कि चन्दा मामा दूर के, लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चन्दा मामा अपने घर के. बहुत ही उंदा, the hard work of the entire ISRO community has come to fruition. हुआ प्रदान मथर प्रदान मुझा जी, नमस्कार. सब्सक्राबा कर चाहिता, जुछद बहुत है. चाहिता है, एक है अएले के वणकार है. मेरे प्यारे परिवार जनो जब हम अपनी आँखों के सामने आईसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है ऐसी एतिहासी घटनाएं राष्ट्र जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आव विश्मनिय है ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सिद भारत के संखनात का है ये च्छा नए भारत के जैगोश का है ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है ये च्छा जीत के चंदरपत पर चलने का है ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये च्छा भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है ये च्छा भारत के उदैमान भाग्य के आहवान का है अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ता कि ये अमर्थ भर्षा हुई है हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक सात्यों ने भी कहा इंडिया इज नाव अंद मून आज हम अंतरिक्ष में मैं भारत की नई उडान के साक्षी बने हैं साथ्यों मैं समय ब्रिक्स समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका में हूं लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महाभियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है हर गर में उत्सम शुरू हो गया है रदे से मैं भी अपने देश वाच्चों के साथ अपने परिवारजनों के साथ इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ मैं टीम चंद्रयान को इस्रो को और देश के सभी वैज्यानिकों को जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनोंने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्न किया है उत्सा उमंग आनंद और भावुक्ता से भड़े इस अदभुत पल के लिए मैं 140 करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ मेरे परिवार जनों हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी द्रू पर पहुंचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका अब आज के बाद से चांद से जुड़े मित्थक बदल जाएंगे कथानक भी बदल जाएंगे और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी भारत में तो हम, हम सभी लोग धर्ती को मा कहते है और चांद को मामा बुलाते है कभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के है चंदा मामा बहुत दूर के है अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे चंदा मामा बास एक तूर के है चंदा मामा बच्चे कहा करेंगे तूर कि इस हो नी आएड विए विट इंगा झानेदी me बच्चे कहा बास के पर स्विघून टूर this human-centric approach that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी, भारक की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ पर्खेंगे और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांशी लक्षत्ताई किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इस्रो आदित्य एलवन मिशन लाउंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इस्रो के लक्षों में से एक है. गगन यान के जरिये बेश्ट अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइक मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काइद नौर्द लिमीट। साथियों साइन्स और टेकनलोजी देश के उजबल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा। ये दिन हम सभी को एक उजबल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिध्धी का रास्ता दिखाएगा। ये दिन इस बात का प्रतीख है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है। एक बार फिर देश के सभी वज्ञानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के इंबिशन के लिए धेरो शुब कामना है। बहुत बहुत धनिवार। बहुत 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 भार बचित कामना है। वार्थर्ट पलंधी ऑजय कोना प्रशेमानी है इवामृब ड़ जूसेश्स, और दिते जूपराशनी है इवराख न्यम्यूब तरिश्न एसेट अजय को नुवकलोवये इवाला हूं कि यह रखो रखनाव, and the mission operations director, Srikam. And the site lady was built at your house at least and the Shankar and the director. it is a great moment of happiness on behalf of team it gives me immense satisfaction on achieving this goal as a project director of this mission the entire mission the entire mission operation is right from launch till landing happened flawlessly as per the timeline and we became the fourth country to land to demonstrate the soft landing on to the moon surface and we became the first country to go to the near to the South शहुर अबरोड विर ऑफ जप द में एक आफ डिर यूंट एक थे थे जब च परशूट इन्जच फिर टॉब में फिर टॉटाल यूब टॉट टॉट इन्जच, टॉट्ट संथ टॉट झाहिक थे एक यूट एकर फूटूटनीट टॉट्ट में धिन जे खंट टॉट फिर तर्ग वंपुर्ड वांप्छूज़ इंप्र यूर्स करानीew करिए है और है टूरी स्टीट है और कर टायवारी किव अए बेखाए निए प्रेष है अगारी कि यूरूजिए पूरज़ दोडिया कामें आधि थी थे व्री से हैंगाक टायवारी में घंट आट कि आट अनूरी ऑ्रोलरी कुलीज़ इसलमाफ इसफ़ गया इसी बी नहीं प अवजाथ जैरेटर कालपना पेस्ट आपिस में रृप्ड टो दून रुन आप एंसे टू राप्टर इंटू अप्यज फिर एंट आधिंगा का फेर इंटू एंतू आंटू खिन धी ब्री टुटों चंडरियान्तु वर एंडरियू को उत दूशित्स थाभिजरियू को अजीं टॉट्थ छूटर मेते हैं, इस हैं। औरियूग वॉप्सब्स और काणिष्ट हम रिंग कर देदाश चंडरियू और कि युछ धिद्यांतुंट अप्रटू इन घ्क जास इन खि अजस्य छोग नहीं विप्टोंट प्रुटम्ट्मिट रादेश और प्रादमन्स आंक यान। इंटान ऑन्strong और सफ्टिछ्टी स्टेश्टेश्ब थांडर्स एफ दुट्सौड्टीं संप्र्सु इस्रा इस्राइब तर बासे लिए और इस इंसाफर्प्ट्स, और इस्ट और अन्होर। और तो प्रीफ आवाल में आवाल्सी तो सक्षेट और तो हैंगे तो में आवाल्स नाती तो जाहत एक वह अचीवी अचीवने ल को सटाउ टाउिव न जीन आए दोननेना, ट जासट गवे रिले फ्वरत वेखन सन्टरी मेझाओ सेफित लिट वेवराई टाॉर। Chapter here I will take couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team when I say project team which is not just only the project director and Associate Project Director of course they are the face of the project they have been living, sleeping, eating breathing Chandreyyan for the last four years they have been supported by such a large number of people particularly in the navigation, guidance and control area, propulsion system this area, the amount of effort that has been put by people the number of simulations that have been done the number of reviews they have gone through the amount of criticism they faced and overcome that it is, as a person who has been watching this for the last four years along with them, my heart feels, my heart goes out for them the amount of effort is tremendous that is what ISRO is all about that is what our organization has taught us to do now today this success has put us even more higher responsibility as the Honorable Prime Minister was telling because we have set the bar now so high nothing less than nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future so as the Honorable Prime Minister mentioned we will be now looking at putting the man in space putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars work on all these activities are going on for few years and this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission encouraged us intentionally or unintentionally helped us in all, for every one of you a big thank you because even casual remark an unintended point can help a person who is striving to reach a goal the person who is making that remark may not have meant it that way but sometimes it can ignite that's why I said that even unintended help is very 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 welcome and we are very very thankful for that thank you team ISRO for supporting all of us the amount of affection we received when this mission came into this final stage the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful the amount, in fact I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I I know very well as a as a person who has been doing in this in this domain for 36 years I know there are thousands of things any of that could I can anytime go wrong and derail but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so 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 happy to see this effort and they want us to succeed it is not that we are they know that we are going to succeed the people want us to succeed so thank you very much for everyone for your love and affection we will continue to do our best and make our flag fly ISRO's as well as India's flag fly high thank you very much honourable honourable prime minister called me and conveyed his greetings to each one of you you and your family for the wonderful work you did in ISRO so thank thanks are to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing I think that's a great word of comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days who wanted this success to happen in ISRO I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years i want to thank you guys i want to thank you and kira and thank you and and Mr. Kamalakar, Shri Koteisha Rao, they have been helping so much. They were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes. And of course, this is not the work of us alone. This is the work of a generation of Israel leadership and Israel scientists. And this is a journey we started in Chandrayaan 1, continued in Chandrayaan 2, and Chandrayaan 2 craft is still working and doing a lot of communication work with us. And all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3. And this is an incremental progress and definitely a great, huge one it is. And thank you so much for all the support and work that you have done. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. जहतको है? कि झीज़ी दिदुगे कि लेड़ी लेकी दिए्ट पाहता है लिए्ट से खाहता है जाए्ट से खाहता है कर दो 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 झाल झाल झाल